बिश्वनाथ ममनाथ पुरारी त्रिभुवन महिमा विदित तुहारी मकर रासी के जो जातक है आठ मार्च दोहजार चोबिस की दिन सिवरात्री मनाई जा रही है सिवजी की विशेस कृपा आपको किस तरह प्राप्त हो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए साथी साथ यदि आपकी आर्थिक इस्तिती सही नहीं हो रही है आप अपनी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाना चाहते हैं तो उसके लिए शिवरात्री पर क्या उपाय करें। यदि आपके दामपत्य जीवन में, वैवाहिक जीवन में, किसी भी तरीके का कोई अवरोध आ गया है। या आपकी लोव लाइफ में कोई समस्य आ गई है। विवाह आपका विलंब हो रहा है, लेट से हो रहा है, नहीं हो रहा है, बहुत सारे दिक्कते वैवाहिक जीवन में आपके आ गई हैं, तो उससे मुक्ति पाने के लिए क्या उपाय किया जाए। आपकी दिन मकर रासी के जो जातक हैं, यदि आपकी आर्थिक वेवस्ता सही नहीं चल लई है, आपने बहुत सारा प्रयास करके देख लिया, फिर भी आपकी जो आर्थिक इस्तिती है वो नहीं सुधर रही है, कहीं कहीं आपके बिजनिस में घाटा बढ़ता चला जा रहा आर्थिक समस्या से आप जूज रहे हैं, आप बहुत सारे टोटके करके देख लिए, बहुत सारे उपाय करके देख लिए, उसके बावजूद यदि आपकी जो समस्या है वो नहीं दूर हो रही है आर्थिक तो आप सिवरात्री पर ये जो मैं उपाय बता रहा हूँ, इसक उसके उपर सफेद कलर से सफेद चंदन से आपको राम राम लिख लेना है और उसके साथ थोड़ा सा आपको काला तिल ले लेना है और सिव जी को 11 बजे के बाद आपको समर्पित कर देना है मकर रासी के जो जाता कि उनके लिए उपाय है मात्र आप इतना कर देते हैं तो इससे आपके कुंडली में जो धन का छित्र है वो मजबूत हो जाता है और जो आर्थिक इसलिए से आप जूज रहे हो जो तकलीप में आप हो उससे आपको दिरे दिरे निजाद मिलना प्रारम हो जाएगा यदि आपके दामपत्य जीवन में बैवाहिक जीवन में किसी भी तरीके को कोई समस्या आगई है आपकी जो लव लाइफ है उसमें कोई समस्या आगई है आपकी जो फेमिली है आपका जो परिवार है वो आपके वर भरोसा नहीं कर रहा है आपके और आपके पार्टनर की बीच में दिन-प्रतिदिन दूरियां बढ़ती चली जा रही है, तलाक तक की नौबत आ गई है या आपका विवाह बार-बार होते होते से रह जा रहा है कार्ड छप जा रहे हैं उसके बावजूद भी आपका विवाह केंसल हो जा रहा है कहीं न कहीं यदि आप पुरुस हैं तो आपके कुंडली में सुक्र खराब जगह पे बैठे हुए हैं यदि आप इस तरह हैं तो आपके कुंडली में गुरु महराज गलत दृष्टी पे बैठे हुए हैं तो जो पुरुस हैं मैं उनके लिए बता रहा हूँ यदि आप सुक्र को मजबूत करना चाहते हैं अपने दामपत्य जीवन में खुसहाली लाना चाहते हैं विवाह में जो अवरोध है उसे आप हटाना चाहते हैं तो सिवरात्री पे सुक्र को आप जरूर मजबूत करिएगा सुक्र को मजबूत करने के लिए सिवजी पर आप दूद से अविशेक जरूर करिएगा यदि आप दूद से सिव जी पर अविश्यक करते हैं तो निश्चित ही आपके कुंडली में जो सुक्र हैं वो मजबूत हो जाएंगे साथी साथ आप सफेद चंदन सिव जी को चढ़ाना ना भूलियेगा सिव रात्री के दिन इससे आपके कुंडले में जो शुक्क रहें वो मजबूत हो जाएंगे और जो आपके वेवाहिक जीवन में जो समस्याइं आ गई हैं उससे आपको निजाद मिल जाएगा, मुक्ते मिल जाएगी साथी साथ जो महिला हैं मैं उनके लिए पता रहो कि यदि आप अपने कुंडले में ब्रिहस्पती को मजबूत करना चाहते है जिससे आपकी जो समस्या है साधी के लेके यदि आप उससे निजाद पाना चाहते हैं तो ब्रिहस्पती को आप जरूर मजबूत करिएगा ब्रहस्पती को मजबूत करने के लिए आप सिव जी पर पीला फूल या फिर हल्दी का पानी या केसर का पानी जरूर चढ़ाईएगा साथी साथ आप उनको पीला टीका लगाना ना भूलिएगा सिव रात्री की दिन मात्र इतना करने से आपके कुंडली के जो गुरू है जो ब्रहस्पती है जूपिटर है वो मजबूत हो जाते है आप इतना करिए आपके कुंडली में जो ब्रहस्पती कमजोर है वो मजबूत की स्तिती में आ जाएंगे और जो आपके वैवाहिक जीवन में जो विवाह को लेके आपकी समस्या चल लएए उससे आपको निजाद मिल जाएगा यदि आपका भाग या आपका साथ नहीं दे रहा है आप बहुत सारा प्रयास कर रहे हो लेकिन कहीं ने कहीं आपको ऐसा लगता है कि आपका भाग या आपका साथ नहीं दे रहा है पास होते होते आप रह जा रहे हो दो नमबर चार नमबर दस नमबर से आप पीछे रह जा रहे हो 99% आपका कार्य हो जा रहा है एक प्रसंट की वज़े से आप पीछे हो जा रहे हो यदि आपका भाग या आपका सांत नहीं दे रहा है तो मात्रे 11 दाने काली मिर्च के ले जाके सिव जी को सिव रात्तिरी पर आप जरूर अरपड करिएगा इससे जो आपका भाग या आपका सांत देना प्रारंब कर देगा यदि आपको कोई पुराना रोग सता रहा है या आपके मन में कुछ ऐसा लग रहा है कि आपको कोई रोग पकड़ने वाला है उससे आपको अपना पीछा चुड़ाना है। आपको काला तिल सिव जी को चड़ाना है मात्र इतना करने से जो आपका रोग है वो आपका पीछा निश्चित ही छोड़ देगा। यदि आप उस दुख से अपने आपको बाहर नहीं निकाल पा रहे हो। सिव रात्री की दिन यदि आपके मन में पस्चाताप का भावना है तो सिव रात्री की दिन आप सवा किलो जव और सवा किलो गेहूं ले जाके सिव जी को अरपित कर दीजिएगा। इतना करने से जो आपके मन में पाप का भाव है वो कम हो जाएगा। पाप का ताप जो आपको सता रहा है उससे आप मुक्त हो जाओगी। साथी साथी आदी आपको सिव जी की बिसेस क्रिपा प्राप्त करनी है तो जो मैं ये उपाए बता रहा हूँ इसको आप जरूर करिएगा। आपको मात्र 108 बेल पत्र ले लेने हैं और सब के उपर आपको हल्दी से राम राम लिख लेना है। और आप अपने लंबाई के बराबर काला लाल और सफेद धागा ले लेना है और उसको मोल्ड करके उसकी एक माला बना ले ली है जो 108 बेल पत्र है उसका जोड करके। और आकड़े का फूल लेना है मदार का फूल आकड़ा मतलब मदार और धतुरे का फूल ले जाके सिवरात्री के दिन सिवजी को समर्पित करना है 11 दाने काली मिर्च के और थोड़ा सा काला तिल ले जाके समर्पित करना है मात्र इतना करने से आपके कुंडली में जो 9 ग्र किसारिक हो अध्यात्मिक हो हर तरीकीकी जो समझेयां है उससे आपको मुक्ति में लेगी सब्सक्राइज आपके और